दोस्तों आजकल क्रेडिट कार्ड को सभी को चाहिए होता है, लेकिन आसानी से नहीं मिलता, क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं, बहुत सारे ऐसे क्राइटेरिया रहते हैं, उसे हम फुलफिल नहीं कर पाते। कभी कभी हमारा सिबिल स्कोर डाउन रहता है, कभी कभी हमारा सिबिल स्कोर भी सही है, हमारा इनकम भी सही है, तो भी हमें क्रेडिट कार्ड नहीं मिलता। लेकिन दोस्तों आज की इस Video देखने के बाद बहुत ज्यादा लोगों की जो उम्मीद थी, जो निराशा थी उसके, उनको क्रेडिट कार्ड से लेकर आज की इस Video देखने के बाद उनकी निराशा खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों यदि आपका क्रेडिट स्कोर भी अच्छा है, आपकी सैलरी भी अच्छी आती है, तो भी आपको क्रेडिट कार्ड नहीं मिल रहा, तो ये Video आप लोगों को देखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इस Video में मैं आप लोगों को ले, लेके आया हूं एक Digital Credit Card एप्लीकेशन, जिसमें आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करने के बाद कुल छोटी सी इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद आप लोगों को मिलने वाला है digital credit card with higher limit. आपको लिमिट भी अच्छी मिलेगी और वो क्रेडिट कार्ड के पैसे को आप आसानी से यूपीआई के थ्रू आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने वाले हो। तो यदि आपको ईएमआई कन्वर्ट करना है तो उस पर आपको चार्जेस लगेगा एज पर क्रेडिट कार्ड के जो भी रूल्स होते हैं। तो दोस्तों आज की Video में हम ये जो जो एप्लीकेशन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं उसको आपको स्टार्ट से लेकर आखिर तक देखना विदाउट स्किप किए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद पवार और आप देख रहे हैं Vinod The Digital Influencer.
तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो, आप मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुके हो और आज हम डिस्कस करने वाले फ्लेक्स पे एप्लीकेशन के बारे में। लेकिन Video की शुरुआत करने से पहले आप लोगों से गुजारिश कर दूं, अब तक आप लोगों ने क्रेड एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया होगा या क्रेड एप्लीकेशन के बारे में आपको पता नहीं होगा, तो दोस्तों मैं बता दूं, क्रेड एप्लीकेशन इंडिया का सबसे ज़्यादा क्रेडिट कार्ड के ऊपर कैशबैक एंड रिवर्स देने वाला एप्लीकेशन है। जब आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू यानी क्रेड एप्लीकेशन के थ्रू जब आपका क्रेडिट कार्ड का फर्स्ट बिल पे करते हो तो आपको मिलता है पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक का कैशबैक, वो भी इंस्टेंट आपके क्रेडिट कार्ड अकाउंट में। तो दोस्तों ज़्यादा बकबक नहीं करूंगा, सीधा टॉपिक पे आऊँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्लेक्स पे नामक एप्लीकेशन मैंने डाउनलोड कर रखा हूं। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे flex pay scan now and pay later. तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस दिखने को मिल जाएगा जिसपे आप लोगों को कुछ परमिशन मांगा जा रहा है तो उसको अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को सब कुछ जो भी रिक्वायर्ड डिटेल्स है अलाउ कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे रजिस्टर और लॉगिन का आपको ऑप्शन दिखाई देगा। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पे आपको इंटर आपका मोबाइल नंबर देना है और यहाँ पे नीचे आप लोगों को एक ये पूछा जा रहा है कि रेफरल कोड है क्या, है वो रेफरल कोड, तो वहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना है और साइड में आप लोगों को एक रेफरल कोड दिखाई दे रहा है, उसको यहाँ पे पुट करके सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करोगे उसके बाद आप लोगों को आगे साइन अप कर लेना। तो थोड़ा मैं पॉज करके mobile number and referral code डाल के मैं आगे चला जाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे इसके कुछ ऐसे स्टेप है। इंडिया का फर्स्ट Digital Credit Card, दोस्तों देख सकते हो आप, इंडिया का फर्स्ट Digital Credit Card है ये, जो आप लोगों को फायदेमंद रहने वाला है। तो इसको आप यूज़ करके आसानी से स्कैन एंड पे करोगे यूपीआई के थ्रू। आप यहाँ पे पैसे इंस्टेंट कैश मिलेगा आपको, क्रेडिट आप यूपीआई के थ्रू ले सकोगे। ओके, तो यहाँ पे मैं आप लोगों को अभी मेरा मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे मैंने आ, मेरा मोबाइल नंबर एंड मेरा ये रेफरल कोड डाला, उसके बाद यहाँ पे मैं मुझे एक ओटीपी आ चुकी है और वो ओटीपी अभी मैं फिल करता हूँ। ओटीपी फिल करने के बाद कंफर्म ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देना है आपको। जैसे कंफर्म ओटीपी फिल करोगे उसके बाद आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है, create password and confirm new password. तो थोड़ा मैं पॉज करके दोनों चीज़ें कर लेता हूँ। दोस्तों पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे क्रिएट पासवर्ड के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इंटर कर दिए तो उसके बाद का ये प्रोसेस है। दोस्तों एक एप्लीकेशन बढ़िया आप लोगों को कुछ डिटेल्स देने के बाद आपको एक Digital Credit Card देने वाला है। तो मेरे हिसाब से जिसके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है और उसको क्रेडिट कार्ड की रिक्वायरमेंट है, this could be a digital credit card. तो यहाँ पे आपको आपका फर्स्ट नेम इंटर करना है, लास्ट नेम इंटर करना है, gender, date of birth, PAN number, उसके बाद आपको email ID and resident address enter कर देना है। उसके बाद पिन कोड, यहाँ पे आपको ये डिटेल्स देने के बाद आपको ये कर लेना। थोड़ा मैं पॉज करके इन डिटेल्स को फिल कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो सारे डिटेल्स मैंने यहाँ पे फिल कर लिए और यहाँ पे अभी मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूँगा। जैसे मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूँगा यहाँ पे मेरा पैन कार्ड के ऊपर यदि मेरा सिबिल स्कोर अच्छा रहेगा यानी इनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से, तो यहाँ पे मुझे इनके कुछ आप यहाँ पे मुझे पूछा जा रहा है कि आपका एम्प्लॉयमेंट है कि सेल्फ एम्प्लॉय। मैं यहाँ पे सैलरी करूँगा, आपको कंपनी नेम लिखना है, when does your salary get credited यानी व्हेन कब आपकी सैलरी है, नेट मंथली इनकम लिखना है, उसके बाद IFSC code, bank name, account number, confirm account number आपको दे देना है, सैलरी अकाउंट नंबर, और कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इतना डिटेल्स देने के बाद आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने मेरे सैलरी इन्फॉर्मेशन फिल कर दिया हूँ और यहाँ पे मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूँगा। जैसे मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ तो अभी देखते हैं कि यहाँ पे मुझे दिया जाएगा कि नहीं, क्योंकि मैं मेरा डिटेल्स दिया हूँ। तो दोस्तों अभी देखते हैं मेरा सिबिल स्कोर थोड़ा तो लो है, तो भी देखते हैं। Please wait while analyse your loan application, this may take a few minutes, don't close this app. तो दोस्तों ये सिबिल स्कोर के ऊपर डिपेंड है। मेरा सिबिल स्कोर थोड़ा डाउन था क्योंकि मैंने मोराटोरियम के पीरियड में कुछ लोन के ईएमआई मैंने ड्यू कर दिए थे, उसकी वजह से सिबिल स्कोर पे यहाँ पे इम्पैक्ट आ चुका था। तो दोस्तों देखते हैं यदि मेरा सिबिल स्कोर कम है और उस पर भी मिल जाता है तो यहाँ पे आप सब कर सकते हो। तो दोस्तों मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ, we are so sorry, we regret to inform you that your credential did not meet to eligible criteria for FlexiPay, you can reapply in 90 days, thank you for your patience. तो दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोगों को बता देना इसलिए चाहूँगा, मैं अप्लाई नहीं करने वाला था, मेरे पास दूसरे भी क्रेडिट कार्ड यानी मेरे पैन कार्ड्स थे, लेकिन इस एप्लीकेशन के लिए मैं उस बंदे के लिए इस एप्लीकेशन को ये कहूँ कि जिन लोगों को क्रेडिट कार्ड नहीं मिल रहा है, जिनका सिबिल स्कोर अच्छे है लेकिन तो भी क्रेडिट कार्ड नहीं मिल रहा है, कुछ सैलरी रिक्वायरमेंट होगी या कुछ ये होगी, शायद मेरा यहाँ पे सिबिल स्कोर अच्छा भी होगा, क्योंकि देखो यहाँ पे ये जो लोन एप्लीकेशन होते हैं इस पे इनको 700 से ऊपर सिबिल स्कोर चाहिए और मेरा 690 समथिंग कुछ तो सिबिल क्रेडिट स्कोर है, यानी 750 से ऊपर इनको चाहिए होता है और 700 के लगभग हमारा है, तो शायद उसकी वजह से भी हुआ होगा। और कभी-कभी किसी एप्लीकेशन को 25,000 या 30,000 के ऊपर भी सैलरी रिक्वायरमेंट रहती है। अभी ये, ये हम एग्जैक्टली ये एनालाइज नहीं कर सकते कि ये एप्लीकेशन किस रीज़न की वजह से रिजेक्ट हुआ। लेकिन दोस्तों आप चाहे तो एक बार अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के बाद जब आप लोगों को यहाँ पे लगता है कि आपको कुछ यहाँ पे credit card, digital credit card मिलेगा इनकी तरफ से, तो वहाँ पे आप लोगों को एक क्रेडिट लिमिट मिल जाएगी, जहाँ पे तीस पच्चीस हज़ार या जो भी आपकी सैलरी के हिसाब से क्रेडिट लिमिट आपको मिल जाएगी। और उस क्रेडिट लिमिट को आप यूपीआई के थ्रू आसानी से आपके बैंक अकाउंट में ले सकते हो। यानी उसमें आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं रहेगी कि जैसे आप क्रेडिट कार्ड के पैसे को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करते हो, चार्जेस देते हो, यहाँ पे आपको चार्जेस वगैरह देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को कुछ थोड़ा सा चार्जेस जैसे इंटरेस्ट आप ईएमआई के हिसाब से यदि लेते हो तो आपको वहाँ पे इंटरेस्ट रहेगा, लेकिन विदाउट ईएमआई लेते हो तो आपको वहाँ पे इंटरेस्ट लेस रहेगा। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि ये Video आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। कल फिर मिलेंगे एक नए Video के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have nice day.